Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूँ आप सभी के लिए Class 9th स्टूडेंट्स के लिए सामाजिक विज्ञान में Economics यानी कि अर्थशास्त्र का चैप्टर नंबर थ्री जिसका नाम है निर्धनता एक चुनौती। और आज हम जानने वाले हैं इसके कारण, यानी कि गरीबी के कारण क्या-क्या हो सकते हैं। गरीबी के बारे में चैप्टर में जितने भी टॉपिक्स दिए थे वो हम जान चुके हैं। काफ़ी सारी चीज़ें गरीबी को जान चुके, गरीबी के बारे में जान चुके हैं कि गरीबी को कैसे मापा जाता है, भारत के अलग-अलग राज्यों में किस तरीके की गरीबी है और विश्व में किस तरीके की गरीबी है, कब कब किस देश ने अपनी गरीबी को कम करने के लिए कौन से प्रयास करे हैं, ये सारी चीज़ें हम जान चुके हैं। अब बात आती है कि आखिर इस गरीबी के कारण क्या हैं, ठीक है। तो चलिए सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ mb board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। ऑलराइट, और अगर आपको ई बुक्स फ्री नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, वहां जाइए, क्लिक कीजिए और सारी चीज़ें प्राप्त कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। निर्धनता के कारण क्या है? गरीबी के कारण किस वजह से लोग गरीबी रेखा के नीचे गिने जाते हैं? कौन सी ऐसी बातें हैं जो उन्हें गरीब बनाती हैं? कौन सी ऐसी सुविधाएं हैं जो उनको नहीं मिल पाती? तो देखें, सबसे पहली बात तो ये है, देखो सौ समस्याओं की एक जड़ है भाई साहब, जनसंख्या में अत्यधिक वृद्धि। जी हाँ, अब किसी भी देश की जनसंख्या बढ़ती जाए बढ़ती जाए बढ़ती जाए, ठीक है, जनसंख्या बढ़ती जाएगी तो लोगों को रहने के लिए घर चाहिए, खाने के लिए भोजन चाहिए, पहनने के लिए कपड़ा चाहिए, काम करने के लिए रोजगार चाहिए। क्लियर हो रही है बात? अब जनसंख्या बढ़ रही है तो क्या वो देश का आकार बढ़ जाएगा? देश में अपने आप रिसोर्सेज बढ़ जाएंगे, देश में अपने आप रोजगार बढ़ते जाएंगे? ऐसा तो नहीं होगा। तो जनसंख्या बढ़ती जाती है पर बाकी रिसोर्सेज उतना ही है, रहने की जगह उतनी है, उस देश का एरिया यानी कि क्षेत्रफल भी उतना ही है, वो सब चीज़ें तो नहीं बढ़ती हैं। तो इसके कारण क्या बढ़ेगी? बढ़ेगी तो गरीबी बढ़ेगी, निर्धनता बढ़ेगी, क्योंकि लोगों को रोजगार नहीं मिलेगा, खाने को खाना नहीं मिलेगा, पहनने को पर्याप्त कपड़े नहीं मिलेंगे, रहने को घर नहीं मिलेगा, तो लोग गरीब होंगे।
फिर कृषि का पिछड़ापन, यानी कि कृषि क्षेत्र का पिछड़ापन होना, क्योंकि हम अगर पर्टिकुलर भारत की बात करें तो भारत की अधिकांश जनसंख्या कृषि पर ही निर्भर है और कृषि क्षेत्र में उतने रोजगार हैं नहीं, उतनी इनकम प्राप्त होती नहीं। कृषि में आधुनिक विधियों का प्रयोग अगर नहीं किया गया है तो उतनी उत्पादन भी नहीं होता, जिस वजह से गरीबी हो जाती है। फिर पूंजी का अभाव, लोगों के पास उतना पैसा नहीं है कि वो इन्वेस्ट कर पाएँ और अपना दूसरा काम खोल पाएँ, काम कर पाएँ, बिजनेस खोल पाएँ। फिर प्राकृतिक साधनों के समुचित उपयोग का अभाव, प्राकृतिक संसाधन तो हमारी पृथ्वी पर भरपूर मात्रा में है, लेकिन उनका सही तरीके से उपयोग कैसे किया जाए इसकी कमी है। ठीक, औद्योगिकीकरण का अभाव, अभाव का मतलब होता है भाई साहब, अभाव की जब बात आती है तो अभाव का मतलब होता है कमी। औद्योगिकीकरण का अभाव यानी कि उद्योग धंधे हैं नहीं उतने कि लोग उनमें काम में लग सकें। आय तथा धन की विषमता, ठीक है, लोगों के पास पर्याप्त आय नहीं है, पर्याप्त धन नहीं है। बेरोजगारी में अदृश्य बेरोजगारी यानी कि लोगों के पास रोजगार नहीं है, जिनके कारण गरीबी पैदा होती है। अब इन सब एक एक कारणों को हम डिटेल में समझ लेते हैं। हाँ जी, अभी तीन कारण और बाकी हैं भाई साहब। विदेशी शासन, अंग्रेजों ने हम पर शासन किया था, हमें लूट के ले गए, गरीबी आ गई भारत में। प्रतिकूल सामाजिक वातावरण, सामाजिक वातावरण अच्छा नहीं है, यातायात के साधनों की कमी है, इन सब कारणों से हमारे देश में गरीबी है। अब डिटेल में समझते हैं। तो भारत में गरीबी के अनेक कारण हैं, जिनमें से प्रमुख है। पहला कारण क्या है? जनसंख्या में अत्यधिक वृद्धि। जी हाँ, अगर हम भारत देश की जनसंख्या की बात करें और वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में भारत देश की जनसंख्या पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा है। भारत जनसंख्या के मामले में पूरी दुनिया में पहले स्थान पर पहुंच चुका है। जी हाँ, तो जनसंख्या में अत्यधिक वृद्धि यानी कि भारत की गरीबी का मुख्य कारण है देश की तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या। हमारे भारत देश में रोज जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है। देश में पहले जनसंख्या वृद्धि दर थी दो दशमलव पांच प्रतिशत वार्षिक, पहले कितनी थी? मतलब ढाई प्रतिशत की दर से बढ़ती थी एक साल में, और अब, अब जो है, अब जो है कितनी आ गई है? अब, अब 1.7 पर आ चुकी है। कितनी आ चुकी है? 1.7 पर आ चुकी है। लेकिन फिर भी यह विकसित देशों की तुलना में काफी अधिक है, क्योंकि जो डेवलप्ड कंट्री है उनके यहाँ जनसंख्या वृद्धि दर और ज्यादा कम है। ठीक है, और इसके चलते लोगों का जीवन स्तर गिर रहा है और देश की गरीबी बढ़ रही है। भाई जनसंख्या बढ़ेगी तो क्या होगा? जीवन स्तर गिरेगा। जनसंख्या बढ़ रही है यानी कि एक परिवार में पहले मान लो चार लोग थे, अब आठ लोग हो गए, इनकम उतनी ही है, तो क्या हर व्यक्ति की परिवार में आवश्यकताओं की पूर्ति हो पाएगी? या पूरे देश में पहले मान लो कि सौ करोड़ लोग थे, अब डेढ़ सौ करोड़ लोग हो गए, तो वो देश जो है अपने यहाँ के हर एक नागरिक की आवश्यकताओं की पूर्ति कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो क्या होगा?
लोगों का जीवन स्तर गिरेगा, ठीक है, और क्या होगा, गरीबी बढ़ेगी, सीधी सी बात है। अब दूसरा कारण क्या बनता है? दूसरा कारण बनता है कृषि का पिछड़ापन। कैसे है ये कारण? तो देखें भारत क्या है, भारत एक कृषि प्रधान देश है, हम सभी जानते हैं। भारत की लगभग सड़सठ प्रतिशत जनसंख्या, sixty percent, sixty seven percent population जो है किस पर डिपेंड है? एग्रीकल्चर पर डिपेंड है, कृषि पर निर्भर है। किसके लिए? रोजगार के लिए, इनकम के लिए। लेकिन उत्तम खाद यानी कि अच्छी खाद, बेहतर किस्म के बीज तथा सिंचाई सुविधाओं के अभाव में, अच्छी किस्म के बीज नहीं है, बेहतर खाद नहीं है, सिंचाई सुविधाओं का अभाव है, यानी कि कृषि करने के नए तरीके उपलब्ध नहीं है, जिससे कृषि में पैदावार कम होती है। पैदावार कम है और 67% पॉपुलेशन कृषि क्षेत्र में लगी हुई है, तो पैसे कहाँ से मिलेंगे ज्यादा? पर्याप्त इनकम कहाँ से होगी? नहीं होगी। पर्याप्त इनकम नहीं होगी तो क्या होगा? गरीबी आएगी। क्लियर? फिर है पूंजी का अभाव, कैपिटल की कमी है, पैसे नहीं है लोगों के पास, तो पूंजी की कमी देश में गरीबी को बढ़ाने का एक मुख्य कारण है, क्योंकि गरीबी के कारण लोगों में बचत की क्षमता कम होती है। जब जैसे कि मान लो आपके पास आपकी जो इनकम है, ठीक है, उसमें से कुछ भाग जो है, कुछ हिस्सा जो है आप बचा के रखते होंगे। मान लो आप बीस हजार रुपये महीने कमाते हो और अठारह हजार में आप अपना खर्चा चला लेते हो पूरे परिवार का, मान लो, ठीक है, और बाकी के दो हजार हैं वो आप बचा के रखते होगे, बचत करते होगे, यही होती है ना बचत। तो दो हजार की बचत में क्या आप सब कुछ कर सकते हो? नहीं कर सकते, यानी कि आपकी पूंजी बहुत कम हो पा रही है। तो पूंजी की कमी देश में गरीबी को बढ़ाने का एक मुख्य कारण है, क्योंकि गरीबी के कारण लोगों में बचत की क्षमता कम होती है। अब लोगों के पास गरीबी है, वो उतना पैसा ही नहीं कमा पा रहे, तो बचत कैसे कर पाएंगे? और बचत के अभाव में जब बचत नहीं होती लोगों के पास, तो अपेक्षित विनियोग नहीं हो पाता, ठीक है, यानी कि वो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी नहीं कर पाते, निवेश भी नहीं कर पाते, ज़्यादा खर्च भी नहीं कर पाते। पूंजी निर्माण की गति धीमी रहती है, जिसके कारण आर्थिक क्रियाओं का विकास और विस्तार नहीं होता। अब पैसा ही नहीं होगा तो और ज़्यादा आर्थिक विकास आप कैसे कर सकते हो, कैसे पैसा कहीं भी और लगा सकते हो? क्लियर? फिर क्या है, प्राकृतिक साधनों के समुचित उपयोग का अभाव। जो प्राकृतिक साधन है उनका सही से उपयोग नहीं हो पाता। कैसे? तो भारत में प्राकृतिक साधनों एवं मानवीय साधनों की प्रचुरता है। प्राकृतिक साधन और मानवीय साधन बहुत ज़्यादा मात्रा में है, और ऐसा अनुमान है कि लगभग 50% प्राकृतिक एवं मानवीय साधनों का आर्थिक विकास के लिए प्रयोग नहीं हो सका।
क्या कहा गया है कि भारत में प्राकृतिक साधनों और मानवीय साधनों की प्रचुरता है, यानी कि बहुत ज्यादा मात्रा में है, चाहे वो हम नेचुरल रिसोर्स की बात करें, चाहे मनुष्य की बात करें, मनुष्य भी उपलब्ध हैं, लोग भी उपलब्ध हैं काम करने के लिए, नेचुरल रिसोर्सेज भी हैं, ठीक है, सब कुछ है, लेकिन लेकिन उनका सही तरीके से उपयोग नहीं हो पा रहा, लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा तो लोगों का उपयोग नहीं हो पा रहा, प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग कैसे किया जाए उसकी तकनीक नहीं है तो उनका उपयोग नहीं हो पा रहा, उनका उपयोग नहीं हो पा रहा तो मनुष्यों को काम नहीं मिल रहा, सीधी सी बात है। तो ऐसा अनुमान है कि लगभग 50% प्राकृतिक और मानवीय साधनों का आर्थिक विकास के लिए प्रयोग नहीं हो सका है और ऐसी स्थिति में भारत के लोगों का गरीब होना स्वाभाविक है। क्लियर? यानी कि जब उस देश के ह्यूमन रिसोर्स और नेचुरल रिसोर्स दोनों का ही उपयोग ना हो पाए तो गरीबी तो बढ़ेगी। ठीक, चलिए अब है औद्योगिकीकरण का अभाव, इंडस्ट्रियलाइजेशन का अभाव। ये क्या होता है? तो हमारे देश में उद्योगों का विकास एवं विस्तार तेजी से नहीं हुआ है, उद्योगों का विकास भी उतनी तेजी से नहीं हुआ है। आ, <coughs> तो क्या हो रहा है? औद्योगिकरण का अभाव, औद्योगिकरण की कमी है, यानी कि लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा। तो हमारे देश में उद्योगों का विकास तेजी से नहीं हुआ, जिसके कारण कृषि क्षेत्र से जनसंख्या का हस्तांतरण उद्योगों में नहीं हुआ। अब कृषि क्षेत्र में काम करने वाले लोगों की प्रतिशत संख्या कितनी है? सड़सठ प्रतिशत, सिक्सटी सेवन परसेंट लोग किसमें काम करते हैं? कृषि में। यानी कि देश की 50% से ज्यादा, 50% में 17% और जोड़ देते हैं आप, तो उतनी जनसंख्या कृषि में लगी है और कृषि क्षेत्र ऑलरेडी पिछड़ा हुआ है, उससे उतनी इनकम प्राप्त नहीं होती है और उद्योगों का भी विकास नहीं हुआ। तो लोग कृषि क्षेत्र से औद्योगिक क्षेत्र में जाएंगे कैसे काम करने, काम ही नहीं है। ठीक है, तो इसलिए तो कहा है यहाँ पर कि कृषि क्षेत्र से जनसंख्या का हस्तांतरण यानी कि जो है ट्रांसफर उधर नहीं हुआ है, उद्योगों में नहीं हुआ कि वो वहां जाके काम कर पाए। क्लियर? इसके कारण लोगों को रोजगार के साधन उपलब्ध नहीं है और आय के बेहतर स्रोत के अभाव में, यानी कि पैसे कमाने के जो बेहतर स्रोत हैं उसकी कमी है, और तथा बेकारों की बढ़ती संख्या के कारण लोगों में गरीबी विद्यमान है। अब लोगों के पास काम नहीं है करने को तो लोग बेरोजगार हैं, बेरोजगार हैं, उनके पास पैसा नहीं आ रहा तो उनके पास गरीबी बढ़ती जा रही है। सिंपल सी बात है। अब क्या है? आय तथा धन की विषमता। आय तथा धन की विषमता, इसको कैसे समझेंगे? तो आय और धन की विषमता है, ठीक है। देश की आय एवं संपत्ति का अधिकांश भाग, विषमता का मतलब यह है कि कुछ लोगों के पास बहुत ज्यादा मात्रा में पैसा है, बहुत ज्यादा उनकी इनकम है, और कुछ लोग ऐसे हैं हमारे देश के और जो संख्या में ज्यादा भी हैं, जिनके पास पैसा नहीं है, ना उनकी उतनी पर्याप्त आय है, ठीक है। तो हमारे देश में आय एवं धन के वितरण में काफी विषमता है। देश की आय एवं संपत्ति का अधिकांश भाग कुछ सीमित व्यक्तियों के हाथों में केंद्रित है। कुछ ही, यानी कि अमीर वर्गों की संख्या बहुत कम है, लेकिन वो पूरे देश की संपत्ति का इतना बड़ा भाग उनके पास है, और इतने ज्यादा गरीब है हमारे देश में, संख्या में ज्यादा है और उनके पास संपत्ति का इतना सा भाग है। तो ये क्या है, विषमता हुई कि नहीं हुई? तो देश की आय एवं संपत्ति का अधिकांश भाग कुछ सीमित व्यक्तियों के हाथों में केंद्रित है और इसके कारण एक और धनी और धनी बनते हैं, जबकि गरीब और अधिक गरीब बनते जाते हैं, जिसके कारण जनसंख्या का एक बहुत बड़ा भाग गरीबी में ही अपना जीवन यापन कर रहा है, गरीबी में ही उसको अपना पूरा जीवन बिताना पड़ रहा है, ठीक है। <clears throat> अब क्या है, बेरोजगारी एवं अदृश्य बेरोजगारी, ठीक है। काम नहीं मिल रहा लोगों को, बेरोजगार रहना पड़ेगा, सीधी सी बात है। बेरोजगारी क्या स्थिति होती है कि जब व्यक्ति काम करना चाहता है, ठीक है, उतने ही पैसे पर काम करना चाहता है जितने पैसे पर उसे मिल रहा है, तब भी, यानी कि जितने पैसे उसको उस काम के मिलने चाहिए तब भी उसको काम ना मिले, तो क्या होगी, बेरोजगारी। अब एक और शब्द आता है अदृश्य बेरोजगारी। अदृश्य यानी कि जो दिखाई ना दे, यानी कि छिपी हुई बेरोजगारी। ये क्या कहलाती है? ये होती है कृषि क्षेत्र में। अदृश्य बेरोजगारी की जब बात आती है, अदृश्य बेरोजगारी जिसे हम छिपी हुई बेरोजगारी के नाम से जानते हैं, वो आती है कृषि क्षेत्र में। कृषि क्षेत्र में आती है। तो भारत औद्योगिक दृष्टि से एक पिछड़ा हुआ देश है, ठीक है। उद्योग धंधों के अविकसित होने के कारण यहाँ व्यापक रूप में गरीबी पाई जाती। उद्योग धंधे हैं नहीं, लोगों के पास काम करने को काम नहीं, काम नहीं, पैसा नहीं आएगा, मतलब बेरोजगारी आएगी, बेरोजगारी आएगी, गरीबी आएगी, ठीक है। तो काम के इच्छुक लोगों को भी रोजगार नहीं मिलता और ग्रामीण क्षेत्र में बड़े पैमाने पर अदृश्य या छिपी हुई बेरोजगारी की समस्या बनी रहती है। ग्रामीण क्षेत्र कृषि क्षेत्र में ज्यादा लगा होता है और कृषि क्षेत्र में ही अदृश्य बेरोजगारी होती है। यानी कि जब जरूरत से ज्यादा व्यक्ति एक ही काम में लगे हों, उतनी आवश्यकता नहीं है, चार लोगों की आवश्यकता है काम करने के लिए और चार से ज्यादा लोग काम में लगे होंगे, तब क्या होगा, अदृश्य बेरोजगारी होगी कि नहीं होगी?
बताइए। यानी कि चार से ज्यादा लोग काम में लगे हुए हैं, प्रोडक्टिविटी उतनी नहीं होगी। एक खेत है, ठीक है, ग्रामीण क्षेत्र और कृषि क्षेत्र की बात हो रही है तो एक खेत है, खेत में काम करने के लिए चार लोगों की ही जरूरत है, क्योंकि खेत का एरिया ही उतना है जितना उसमें अनाज उगाया जा सके। अब आठ लोग आ गए काम करने, तो क्या अनाज बढ़ जाएगा, फसल बढ़ जाएगी? नहीं। यानी कि एक ऐसी स्थिति जब काम करने वालों की संख्या जरूरत से ज्यादा हो लेकिन प्रोडक्टिविटी जीरो हो, उत्पादकता शून्य हो, तो वो कहलाई जाती है अदृश्य बेरोजगारी। अब उत्पादकता शून्य है यानी कि उसमें बढ़ोतरी नहीं हो रही, पैसे में बढ़ोतरी नहीं होगी। क्लियर बात है, यानी कि बेरोजगारी ही है एक तरीके से। तो तब बड़े पैमाने पर गरीबी मौजूद है, जो गरीबी की समस्या का बहुत बड़ा कारण है। बड़े पैमाने पर बेकारी, गरीबी, बेरोजगारी ये सब मौजूद है। फिर एक और कारण बनता है विदेशी शासन। तो हमारे देश पर ब्रिटिश शासकों ने काफी लंबे समय तक शासन किया, जिसने हमेशा शोषण की नीति का अनुसरण किया। क्या हुआ है, ब्रिटिश शासकों ने काफी लंबे समय तक हमारे देश पर शासन किया और हमारा शोषण किया, ठीक है, हमको लूटा। तो ब्रिटिश शासकों की नीति ऐसी थी कि उनकी आर्थिक नीति के अनुरूप थी तथा भारत के हितों के विरुद्ध थी। उनकी नीति ऐसी थी कि उनका इकोनॉमिकल फायदा होगा, उनका आर्थिक रूप से फायदा होगा और भारत का घाटा होगा, ठीक है। तो जब एक देश अपने देश से, हमारे देश से पैसा खींचता जाए तो हमारा देश गरीब होगा कि नहीं, और वो धनी होंगे कि नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे। तो उनकी इस नीति के कारण भारत के विकसित कुटीर उद्योगों का पतन हुआ। जो हमारे यहाँ के छोटे-छोटे उद्योग थे वो खत्म हो गए, क्योंकि अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेज जो है यहाँ का कपास लेके जाते थे, यहाँ का कच्चा माल लेके जाते थे और अपने यहाँ की फैक्ट्रियों में सामान बनवाते थे और यहाँ महंगी कीमतों पर बेचते थे, और यहीं के लोगों को उन उद्योगों में एक प्रोडक्ट बनाने के लिए कच्चा माल नहीं मिल पाता था। ऑलराइट, और इसी वजह से भारत के लाखों लोग गरीबी के शिकार हो गए। तो ये कारण है विदेशी शासन जो कि गरीबी का कारण बना। फिर है प्रतिकूल सामाजिक वातावरण। ये क्या है? तो भारत में शिक्षा का घोर ही अभाव है, शिक्षा सुविधाएं उतनी मौजूद नहीं है और अधिकांश भारतीय जो है अशिक्षित हैं और रूढ़िवादी हैं। कैसे हैं? अशिक्षित हैं और रूढ़िवादी हैं, पढ़े लिखे नहीं हैं और पुरानी परंपराओं को मानते हैं, तो नए की तरफ वो बढ़ना ही नहीं चाहते, आधुनिक चीजों को अपनाना ही नहीं चाहते हैं, जिसके कारण वे अपने आर्थिक और सामाजिक जीवन में किसी प्रकार का परिवर्तन लाना नहीं चाहते। वे पुरानी चीजों को ही सोचते हैं, पुरानी परंपरा के अनुसार ही आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है। तो इसके कारण भी देश में क्या है, गरीबी मौजूद है।
ऑल राइट, फिर क्या है, यातायात के साधनों की कमी। यातायात यानी कि परिवहन के साधनों की कमी है। किस प्रकार से है, तो भारत में यातायात के साधनों की कमी है और इसके चलते हमारे आर्थिक विकास की गति धीमी है। अब जैसे ट्रांसपोर्ट है, सेवा क्षेत्र में आता है, अर्थव्यवस्था के तीसरे क्षेत्र में आता है। अब एक जगह से दूसरी जगह इंपोर्ट एक्सपोर्ट इतनी तेजी से नहीं हो पाएगा क्योंकि साधनों की कमी है, ट्रांसपोर्टेशन की कमी है, तो क्या होगा, इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत धीमा होगा। तो देश के विकास के लिए इन साधनों का विकास भी आवश्यक है। ये सारे कारण हैं जो गरीबी को बढ़ाते हैं। तो इन सारे कारणों को क्या है, दूर करने की आवश्यकता है कि कैसे आप गरीबी पर काबू पा सकते हैं और इन कारणों को नियंत्रण में रख सकते हैं। ऑल राइट, अब बताओ भाई, यहां तक कोई समस्या, कोई डाउट, कोई सवाल, या फिर बढ़ा जाए फिर आगे? क्लियर है सब कुछ? तो जल्दी से एक बार लिख दो ऑल क्लियर है। और जो बात समझ में ना आई हो, कोई भी सवाल हो, कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना है, आपके हर एक सवाल का जवाब कमेंट में दिया जाएगा। चलिए, तो आज का सेशन यहीं पर खत्म होता है, गरीबी के कारणों को जाना। अब अगले सेशन में हम जानेंगे कि गरीबी को दूर कैसे किया जा सकता है। आपके मन में सवाल तो उठ रहे होंगे कि गरीबी के कारण तो ये हैं, अब गरीबी को दूर कैसे किया जा सकता है, उपाय क्या है? तो उपाय जानने के लिए क्या करना है, अगले सेशन में जुड़ना है और अगले सेशन को आप तुरंत ज्वाइन कर पाए उसके लिए क्या करना है, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देना है, ताकि जैसे ही नोटिफिकेशन आता है, वीडियो आता है, नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है, आपकी स्क्रीन पर ऊपर से वीडियो चलता हुआ आएगा, नोटिफिकेशन आएगा, आपको उस पर क्लिक करना है और तुरंत ज्वाइन कर लेना है और सारी चीज़ें पता कर लेनी है। चलिए तो चलते हैं और मिलते हैं जल्दी ही अगले सेशन में। अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध है मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ Delhi board, bihar board, UP board, mp board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है और सारे कोर्सेज कवर कराए जाते हैं आपको NCERT से। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेज हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेज आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। जी हाँ, और मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं, वहां से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.